आपका स्वागत है आज हम एक बहुत इंपोर्टेंट सुपर फूट के बारे में बात करेंगे जिसे हम चिया सीट के नाम से जानते हैं यह कुछ इस तरह का दिखाई दिता है जो कि मार्केट में एजली एबलेबल है आजकल फूब प्रचलन में है यह चिया सीट और इसके बहुत साथा फाइदे हैं जानकर आप भी इसे खाना चाहेंगे और यह चाहेंगे कि इस तरीके यह आपकी हेल्फ में बेनिफिट करें साथ साथ आपके वजन को कम करने पे सहायता करें इसमें हम पहले जानने कि इसमें कार्भोहटर्ट है लोगीन है वितमिन B1, B2 कैल्शियम, मैगनेशियम, मैगनीज और फासफोरस सिभ भरपूर है इसका जो सबसे पहला फाइदा बहियर होता है कि इसमें जो कार्भोहटर्ट कंटेंग है उसमें जादा मात्रा जो है वो फाइपर की है तो फाइबर रेच की गोने के कारण कि हमारी गट हैपको अच्छ का इंटेक करते हैं दूसरा जो फाइदा है वाइया है यह ब्लड शुगर लेवन खोजो है वो नहीं इंग्रेज करता तो जो टाइप 2 डाइबिटीस पेशेंट है वो यदि इसका इंटेक करते हैं उनको काफी फाइदा होगा तीसरा फाइदा यह है यह एंटी जलाश किया सीट पे आकर खत्म होती है वह जरूर इंटेक करें चौथा फाइदा यह है कि कैल्सियम मैगनीशियम मैगनीज और फॉस्पोरस से भरपूर होने के कारण यह हमारी बोन हेल्फ को बहुत अच्छी करता है उमर बढ़ने के साथ जो जोरो में दर्द स्टार्ट ह हो जाता है इसे खाने से उस दर्द से निजाद मिलती है ओमेगा 3 पैटी असिट से धरपूर होने के कारण यह हमारी हार्ट हेल्फ अच्छी रखता है तो इसे जरूर अपनी डाइट में शामिल करें अब मैं कुछ सरल सरल से चीजे बताती हूं जिसे करके आप आसानी से ज जिए चीजे जो मैंने आपको दिखाया था इसे दो घंटा वो से तीन गंटा आप यदी पानी में भीका करके रखते हैं तो यह कुछ इस तरह की गंसिस्टिंसी का चैल लाइट का हो जाता है अब यदि आप बजन करना चाहते हैं तो आपको बस यह करना है कि आपको गरम पानी में आधा नीबू डाल करके लेना है और उसमें कुछ मात्रा शहत के मिला ले और इसमें हम एच के दो टीज पूद चीया सेट को एड़ करने है और सुबह सुबह बस आप इसे पी ले इससे आपका बजन भी कम होगा और बहुत सारे निर्ट्रियंट्स भी आपको आसान इसे मिल जाए दूसरा हम या कर सकते हैं कि दुपहर के खाने के बाद जो हम मठा पीते हैं उस मठे में हम दो चम्मच चिया सीट के डाल दे पहले से हम इसे रात को प्रेपैर करके रखे रहे और दिद में जब भी आपको यूज करना हूँ इस तरीके से यूज कर सकते हैं या फिर आप जो फ्रूट सैलेड देते हैं तो फ्रूट सैलेड में यदि हम चिया सीट के रोती में स्कूल यूज करने यह काफी टेस्टी भी लगता है ऐसा नहीं है कि यह आपके डेजर्ट की या फिर आपके फ्रूट का टेस्ट खराब कर देगा तो इस तरीके से आप सैलेड में जो आप रायता बनाते हैं किसी भी टाइब का रायता चाहिए आप भूंदी का रायता बना रहे हैं पूच का लौकी का रायता किसी भी रायते में आप उसे मिक्स कर दें या फिर जो आप सुभे नाश्टे में स्प्राउट्स लेते हैं उस इस्प्राउट्स मे अब कुछ मात्रा इसकी मिला सकते हैं और उसे और Super Healthy बना सकते हैं इस तरीके से डिफरिंग करीके से आप्षी शियर शीड का इंटेक करेगा, और अच्छे स्वास चाहर करें और सांसाथ वेट लॉज दे कर देए। थैंक यू सो मच्छ और अभी तक आप ने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब निए तो हालिस्टिक है रिषिता YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर ले और डॉन्टिप्रिकेशन का बटन लबाना ना ना है। थैंक यू आप उत पर जाकर वीडियो देख सकते हैं। उत पर मैंने वीडियो बनाया है। और उसे बनाकर देखते हैं। और मुझे कमेंट बॉक्स किन बताईगे कि आपको कैसी रुए। झाल